जैहिन एन हेलो गाईज स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल गियान देए होस्ट में और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जहरकंड स्टाप सेलेक्शन कमिसन यानि के जे एससी मैट्रिक लेवल यानि के जे एम एल सी सी इ ओनलाइन फॉर्म 2022 के बारे में कि कैसे आपको इस बरती का फॉर्म फिल अप करना है तो आप इस वीडियो को देखते रहे हैं यहाँ पर आपको इलिजिबिल्टी से लेकर के फॉर्म फिल तक पूरी जानकारी दी जाएगी तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तने यहाँ पर अभी जब वीडियो मे जानकारी आजेगी जहाँ पर आपको जानने को मिलेगा कि यह बरती 455 पद पर निकाली गई है और इसमें दसवी पास कैंडियेट अपलाई कर पाएंगे दसवी के साथ में जो अलग से क्वालिफिकेशन है या फिर अन्य डिटेल है वो आपको यहाँ पर आगे में देने वाला हूँ बट उसके पहले आप यह जान लीजे कि आप लोग इस फोर्म को 10 अक्टूबर 2022 से लेकर के 10 नौबर 2022 तक भर पाएंगे और फोर्म के अंदर अगर कोई मिश्टेक हो जाती है तो उसके अंदर करक्शन करने के लिए आपको 16 नौबर 2022 से लेकर के 19 नौबर 2022 तक कसमें दिया है बात करें आपकी पोस्ट की तो पोस्ट है आपकी पहली कीट पालक एवम समकक्स इसके लिए 268 पद है दूसरी है सिल्पी एवम समकक्स इसके लिए 110 पद है अपलाई करने के लिए आपसे आप देख सकते कि कौन सी पोस्ट पर क्या क्वालिफिकिसन मांगी ह तो आपकी जो पहली वाली पोस्ट है इस पर अप्लाई करने के लिए आप से दस्वी पास की हो गयता मांगिये जो कि आपने दस्वी जहारकांड राज्य मैवस्थित माननेता पराप्त सेक्सनिक स्थान से की हो आपको यहाँ पर बोला है कि एउम जहारकांड रेसं तकनीकी विकास अंस्थान चाहिबासा से एक वर्से सर्टिफिकेट कोर्स जो कि आपका सेरी कल्चर या फिर सिल्क या फिर विभिंग या फिर सिल्क डाइंग प्रिंटिंग इनमें से किसी में होना चाहिए अगर यह नह है कि हस्त सिल्फ में एक वर्स का सर्टिफिकेट कोर्स एवम हस्त सिल्फ छेतर में खैती पराप्त संस्थान या जो रिप्यूटिट संस्थान है वहां से आपके पास दो साल का नुगाओ भी होना चाहिए तो सिदी जी बात यह तो यह है कि इसमें सिंपल दस्वी पास से आप अपलाई नहीं कर पाएंगे तस्वी के साथ में यह जो अलग इंफोर्मिशन मैंने आपर आपको दी है वो होनी चाहिए सैलरी किसके लिए क्या दी जाएगी वो आप यहां पर देख सकते है एज लिमिट मिनिमम यह है और मैक्सिमम कैटिकरी वाइज आप यहां पर च अब यहां पर आने पर आपको सबसे पहले नियू रिश्टन के उपर क्लिक करना है इसके उपर क्लिक करने के बाद में आपके सामने जो रिश्टन है इसका पेज ओपन हो जाएगा आपको यहां पर सबसे पहले पोस्ट अप्लाईड पर क्लिक करके यह सेलेक्ट करना है कि क भारती है इसके बाद are you a local resident of जहरकंड यानिके जहरकंड के आप इस्थाई निवासी है वहाँ के local resident है अगर हाँ तो yes नहीं तो आपको नो करना है अगर आप यहाँ पर yes करते तो आपको district of local लोकल लेसिदेंस यानिके आपकी कौन से जहरकंड की वह आपको select कर लेना है फिर आपसे पोचे कि certificate number of your local residence of जहरकंड यानिके जो आपका जहरकंड का certificate है डोमसाल certificate आप जिसको बोलते हैं उसका नंबर आपको यहाँ पर enter करना है आपके certificate से फिर आति यह उन्ग अथोर्टी तो इसी उन्ग अथोर्टी क्या है किसके दोरा यह certificate जारी हुआ है DC SDOC जिसके दोरा भी हुआ है वही आप यहाँ पर select कर लीजे यह आपको आपके certificate के ऊपर देखने को मिल जाएगा कि कि किसके अथोर्टी के दोरा यह certificate जारी हुआ है उसी के according आपको यहाँ पर वह select करना है फिर आता है date of issue of your local residence certificate यानिकि domosal certificate कभी आपने issue करा है वो date आपको देनी है अब यहाँ पर नीचे यह बोला कि 4DC SDO not earlier than 2626 यानिकि अगर आपका certificate DC या फिर SDO के दोरा जारी हुआ है तो यह आ आपका 19.7.2019 से पहले का नई बना होना चाहिए इसके बाद कही बना होना चाहिए तो फिर आपको यहाँ पर उसके according अपनी जो date है वो select कर लेनी है तो चलिए हम इसको select कर लेते हैं अब आता है social category detail तो reservation category आपकी कौन से है यानिके cost category कौन सी है जो भी है वो आप यहाँ पर select कर लीजिए अगर you are है तो you are SCT you are का मतलब यानि general SCT तो आप जानते हूं यो भी आपकी है अगर आप आपकी category SCT है तो आप यहाँ पर same way में आपका certificate नमबर देंगे इस यहां का थोटी बटाएंगे और आपका certificate issue है वो भी आप यहाँ पर देंगे अगर आप general है तो आप simply यह institute से होनी चाहिए जो की जहरकंड के geographical area के अंदर ही आता हो जिस जिनोंने जहरकंड के बाहर से दस्वी की है वो फिर इसमें eligible नहीं होंगे apply करने के लिए तो हमने यहाँ पर इसमें यह सी रहेगा अब आता है PhD डिटेल क्या आप physically handicap handicap यान के विकलांग अगर आप विकलां अंडर के उपर क्लिक करना है और जो भी आपका year है वो आपको यहाँ पर select करना है पहले फिर आपको यहाँ पर मन्त और उसके बाद में date of birth आ जाएगी अब आप अपना यहाँ पर mobile number एंटर करेंगे इस नंबर को दोबरा डाल करके आप verify कर देंगे email ID को fill करने के बाद दो email ID और mobile number यहाँ पर fill किया था इसके उपर OTP गया होगा वो OTP आपको डालना है पहले mobile वाला और second में आपको email वाला और यह डालने के बाद आप यहाँ पर continue उपर क्लिक करेंगे इसके उपर क्लिक करने के बाद में जो आपका OTP verification हो जाएगा registration होने के बाद में आपको registration number and password की जानकारी message और email के मादियम से send कर दी जाएगी अब और आपके सामने कुछ ऐसा interface होगा जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं यहाँ पर आपको save and continue के उपर क्लिक करना है अब इसके उपर क्लिक करने के बाद जो आपकी अन्या information है वो सब आपको यहाँ पर अभी fill करनी है तो चलिए थोड़ा सा wait करते क्योंकि processing में थोड़ा वक्त लग रहा है अब यहाँ पर आपके सामने आपकी basic detail आचुके जिसमें कि सबसे पहले आपको आपके father का name एंटर करना है यह भी आपका 10th की mark sheet के अनुसार होना चाहिए और जो आपकी मताजी का नाम है mother's name वो भी आपको यहाँ पर एंटर करना है फिर marital status में बताने कि marido या फिर single हो इस mark तो आप यहाँ पर no mark भी लिख सकते है और अगर आपकी body के उपर एक से ज़्यादा mark है तो आप यहाँ पर दूसरा mark भी लिख दीजिए नहीं तो फिर इसको आप खाली छोड़ दीजिए इसके बादा do you claim reservation under sports quota यानिकि sports quota के तहित जो reservation मिलता है कि आप उसके लिए claim करते क आप इसके अंतरकत आते हैं तो पहले आपको notification पढ़ना है sports quota की eligibility देखनी है उसी के according आपको यहाँ पर yes no करना है फिर आता है do you have knowledge of local custom language and surrounding of जहरकंड state यानकि जहरकंड की local language है और इसके असपास की जो है वो आपको क्या आती है अगर हाँ तो आपको yes करना है नहीं तो आप no करेंगे अगर आप यहाँ पर yes करते तो फिर इसके बाद में आपको select paper to language यानके paper to की language आप कौन सी रखना चाहते इन में से तो जो भी आप रखना चाहते है वह आप select कर लीजे तो चलिए हम इसको select कर लेते फिर आते correspondence address यानिके present address तो जो भी आपका present address है वो आप यहाँ प यानिके present address तो अगर आपका correspondence यानिके present और permanent address से में एक जैसा है तो आप यहाँ पर tick कर दीजे अगर अलग अलग है तो इसको untick करके अलग से अपना permanent address fill कर दीजेगा and then आप यहाँ पर save and continue के उपर click करेंगे अब guys आपके सामने education detail आ चुकी है तो सबसे पहले आप यहाँ प में आपको all subject लिख देना है 10th वाले section में फिरत है euro passing कि साल के अंदर आपने pass कर ली थी वो साल आपको यहाँ पर select कर लेना है आपकी percentage कितनी थी वो आपको यहाँ पर लिख देनी है अगर आपके number cgpa के अंदर है तो आपको उनको percentage के अंदर convert करके यहाँ पर लिखना होगा फिरत है certification course तो जो भी आपका certificate है जो कि मैंने आपको पहले eligibility के जानकारी बताई थी उस certificate का नाम आपको यहाँ पर लिखना है and then आप यहाँ पर institute select करेंगे जो कि basically इससे आपका certificate होना चाहिए and then आप यहाँ पर subject select करेंगे कि किस के अंदर आपका है sericulture, silk, vibrating तो जिसके अंद भी लिख सकते हैं यान कि not applicable and then यहाँ पर है two year intermediate course in sericulture textile यान कि आपके पास certificate नहीं है तो दूसरा विकल्पी है कि अगर आपके पास यह नहीं है तो आपके पास two year intermediate course होना चाहिए sericulture या फिर textile के अंदर तो अगर आप इसके माधियम से apply करें आप second वाला खाली छोड़ेंग फिर आप save and continue के उपर क्लिक करेंगे अब आपके सामने photo and signature का section आ चुका है तो आपको यहाँ पर photo upload करना है फोटो का format आपका jpg करना चाहिए और size 2 से के 20 से ज़्यादा नहीं हो तो आपको choose file के उपर क्लिक करना है और जहां पर भी आपका photo हो आपको select करना है मैं आपको random image यहाँ पर upload करके दिखाता हूँ मैं इस image को select करता हूँ यहाँ से open करता हूँ open करने के बाद आपको upload के उपर क्लिक करना है बट उसके पहले देख लीजे कि यहाँ पर pixel के अंदर भी problem होने वाली है यानि कि आपका size तो मैंने आपको बताई दिया है बट आपके जो photo का size है pixel है वो आपका 100 into 100 and 150 into 150 यानिके 100 से 150 के बीच में रहना चाहिए तो उसके according आपको image को बनाना है अगर आप इसमें image को बनाने में PixArt app का इस्तमाल कर सकते है और उसके according आप यहाँ पर आपका जो image है वो select करेंगे और फिर यहाँ से इसको open कर लेंगे तो guys जैसे ही आप लोग आपका 100 से 1500 फिक्सल के अंदर रहना चाहिए और signature का dimension आपका 50 से 1500 फिक्सल के अंदर रहना चाहिए तो आपका photo और sign यहाँ पर upload हो जाएंगे कोई problem नहीं होगी अब आप यहाँ पर declaration के उपर टिक करेंगे and preview and submit इसके उपर click करेंगे अब आपके सामने आपने जितनी भी ज जानकारी गलत हो गई है तो आप उस जानकारी को यहाँ पर edit कर पाएंगे इसलिए मेरे आपसे यही suggestion है कि आप जानकारी को एक एक करके अच्छे से read करें अगर आपको लगता है कहीं पर कोई जानकारी गलत है तो आप उसको भी भी edit कर सकते हैं यहाँ पर आपकी application ID अदी गई है इस तरह आपका photo होगा जो कि अभी यहाँ पर किसी technical region की वज़े से नहीं सो हो रहा है तो आपके सामने पूरी जानकारी आ जाएगी इस परकार से और अब आप यहाँ पर पूरी तरकी से sure हो करके अगर आप जानकारी edit करना चाते तो edit कर लीज़े नहीं तो आप यह to pay your application fee इसके उपर क्लिक करेंगे इसके उपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते कि आपको यह बोलाए कि आपको इस link के उपर क्लिक करना है तो आपको इस link पर क्लिक करना है यहाँ पर आपको टिक करना है और फिर proceed पर क्लिक करना है प्रोसीड पर क्लिक करने के आपको state of corporate में जहारकंड select करने के बाद आपको type of corporate के अंदर जो select करना है वो है आपका government department and then आपको go के उपर click करना है फिर आपको यहाँ पर select government department के उपर click करने के बाद जो select करना है वो आपको यहाँ पर जहारकंड स्टाप सेलेक्शन कमिशन ये सेलेक्ट कर लेना है जहारकंड स्टाप सेलेक्शन कमिशन फिर आप सब्मिट पर क्लिक करेंगे सब्मिट के उपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर जो आपको सेलेक्ट करना है वो है आपका JMLCCE ये आपको select कर लेना है फिर आपको आपका application number एंटर करने है जो कि अभी आपको मिला है and then आप submit पर click करेंगे अब यहाँ पर आपके सामने जानकारी को fill करने का section आजाएगा यहाँ पर आपको अपने कुछ जानकारी देनी है और bank detail देनी है अभी इस website के अंदर कुछ problem है तो आपकी ये problem जल्दी खतम हो जाएगी इसके बाद आप लोग यहाँ पर अपनी application face जमाक कर पाएंगे आप अपने form का final print out ले पाएंगे तो इस परकार से आप लोग जहारकंड स्टाफ selection commission JML CC online form 2022 को भर पाएंगे I hope यह process आपको पसंद आया होगा so thanks for watching जैहिंद